तो आईए दोस्तों यहाँ पे एक प्रॉब्लम आ गया था इस घड़ी में वो प्रॉब्लम क्या था कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पिन है वो पिन ढीला था और वो तुटा ढीला होके इस तरह हलका सा तुटा होगा था यह देखिए आप इसमें देख सकते हैं यह उसको तयार किया हूँ इसमें क्या होता है अभी देखिए अभी हम सही ढग से जहां पर भी जहां जाएंगे वहां स्ट्राइक होगा और रुकेगा भी पिन का फॉल्ड था उसमें यह देखिए जहां भी उसका पूरा हो गया स्ट्राइक तो हम उसको अपने आप आके रुकेगा इसका मतलब वह पिन में फॉल्ड था जिसको निकालने में थोड़ा टाइम लग गया और इसमें कुछ करना नहीं है बाकी सब घड़ी साई है अब हम इसको ठोड़ा सा लुब्रिगेट करके साई डंच से केस में फिट कर देंगे तो हमारा घड़ी त्यार हो जायद देखिए अब फिर से एक बार देख लीजे यह रही स्ट्राइक ये रही स्ट्राइक फिर से एक बार देख लिजिए खत्री कर लेना जरूरी है क्योंकि बार-बार घड़ी को लाना ले जाने का भी दिक्कत आएगा और इसको एक साथ अगर हम कंप्लिट कर दिये तो हमको भी कोई शिकायत में रता और हमारे काम का हमको भी विश्वास बैड़ जाएगा कि हम काम सही कर रहे हैं काम का खुद पर विश्वास रहना बहुत जरूरी है इस सेल्फ कॉन्पिडेंस जो बोलते हैं और हना बहुत जरूरी है देखिए अभी आप इसको देख सकते हैं इसको उठाने से एक आदा बज के रुख जाएगा यह रुख गया तो इसका मतलब हमारा घड़ी साही है तो आईए आज हम इसको यहां रोकते हैं इसको एक नट की कमी थी हमारे पास इसको एक nut नहीं डालेते पीछे बाजू में, उसके लिए हम एक nut डाल देंगे, हमारे पास बहुत सारे nut हैं, उनमें से एक nut निकाल कर इसको पीछे बाजू में एक nut डालना बहुत जरूरी है, यहाँ पे nut एक होना, इसके लिए एक nut ढूंडेंगे, हमारे पास बहुत सारे nut ह इन में से एक नट ढूंड कर उसको एक नट लगा देंगे उसके साइज का लेना है अपने से यहां से एक नट एक नट ढूंड कर उसमें लगा देंगे हो सकता यह बेठेगा नहीं थोड़ा लूज है इसे थोड़ा छोटा लगेगा नट नट के हिसाब से हमारे साइज के हिसाब से हम नट मिल गया है इसको अभी हमको थोड़ा इससे कस देना पड़ेगा ये देखें नट मिल गया है इसका साइज का नट अभी हम इसको कस के बिठा देंगे ये नट का होना इतने ही जरूरी है जितना quarter pin ज़रूरी है फंके में quarter pin नहरा तो जिस तरह फंका गिरने का भी डर रहता है उसी तरह ये है कभी गलती से हमने चारों नट अगर सागे के खोल दिये और पीछे का एक नट रह जाने से प्लेट उठके नहीं आएगा जगे से हिलेगा ने प्लेट तो प्लेट को पकड़ के रखा गए इसलिए ये पांचवा नट डालना ज़रूरी है ये हमारे लिए safety का काम करता है ये रहा पांच नट और ये रहा घड़ी मिलते हैं अगले वीडियो में कैसा लगा आप बताईए आपका feedback बहुत important है और कुछ भी सवाल जवाब सवाल है तो सवाल दीजिए उसका जवाब मैं जरूर आपको दोंगा धन्यवाद और like कीजिए चैनल को subscribe कीजिए Thank you